लो गाइज, वेलकम तो माच चैनल, तो फाइनली, माइक्रोमैक्स का यू टिली विंचर्ज ने यू यू यूरेका ब्लैक को लाँच कर दिया है इंडिया के अंदर, तो चलिए देखते हैं, कैसा इसका डिजाइन है, क्या इसका बिल्ड क्वालिडी है, चलिए स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले मैं आप लोगो दोस्तो इसका बिल्ड क्वालिड के मैं बार मत बता देता हूँ, यहाँ पे आपको मिलता है एक मेटल बॉडी का फोन, बैक में आपको मिलता है 13MP का रेर कैमरा, उसके नीचे आपको मिलता है डूल LED फ्लैश, और आपको बैक में मिलता है दो स्ट्राइप्स, और उसके उपर मिलता है आपको यू का ब्रैंडिंग, और मैं अगर front की बात करूँ दोस्तो front में आपको मिलता है 8MP का front camera LED flash के साथ और आपको home button में ही fingerprint scanner मिल जाता है तो जल्दी से इसका specifications मैं आप लोगों बता देता हूँ दोस्तो यहाँ पे आपको मिलता है 5 inches का full HD IPS display और इसके उपर दिया गया है Corning Gorilla Glass 3 का protection और 2.5D curved glass के साथ आपको यहाँ पे प्रोसेसर मिलता है दोस्तो 1.4 GHz का Qualcomm Snapdragon 430 और आपको GPU मिलता है दोस्तो Arduino का 505 और आपको यहाँ पे RAM मिलता है दोस्तो 4GB का internal storage मिलता है आपको 32GB का और आप इसका जो microSD card support है तो आप यहाँ पे microSD card भी लगा सकते है 64GB तक और यहाँ पे दोस्तो मैं अगर camera की बात करूँ तो camera दिया गया है 39MP का rare camera dual LED flash के साथ और 8MP का front camera flash के साथ और यहाँ पे battery दिया गया है दोस्तो 3000Ah का battery कोई fast charging नहीं है यहाँ पे supported और इसका Android version है यह है दोस्तो Android Marshmallow 6.0 तो मैं अगर pricing की बात करूँ तो यह launch किया गया है 8999 रुपे में आप अगर इसको खरीदना चाहते हैं तो यह June 6 का midnight से बिकने वाला है flip card में 6 June का midnight से आपको flip card में मिल जाएगा दो color gradient है यहाँ पे chrome black और matte black तो आपको इस price range यानि के 8999 रुपे में एक और अच्छा option मिलता है Xiaomi Redmi 4 तो आप अगर Xiaomi Redmi 4 ना ले पाए रिफ्लेशल के वज़े से तो आप यह भी चूज कर सकते हैं क्योंकि इसका specifications बहुत अच्छा है तो पहले दोस्तों मैं specifications देखके एकदम चौक गया था कि Util Ventures ने तो एकदम कमाल कर दिया है ऐसा एक specifications के साथ यह price में launch करके उसके बाद आया टेकनिकल गुरी जी का वीडियो तो मैंने उनका वीडियो देखा आप भी जाके देख सकते हैं उनके वीडियो से मुझे पता चला यह जो phone है यह है rebranded phone जो की चाइना में launch किया गया था वीको कंपनी द्वारा जिसका नाम था वीको यू फिल प्राइम तो phone design wise एकदम सेम है specifications एकदम सेम है यानि कि उसी phone को उठा के यहाँ पे दे लिया गया है तो वीको कंपनी चाइना में ही launch किया था इस phone को वीको यू फिल प्राइम को तो उसी phone को यू ने यू टेलिवेंचर ने लेके इंडिया में launch कर दिया है सिर्फ matte black देखे color variant देखे बस दोस्तों बताना क्या है दोस्तों बस और यही है मुझे जब लगा कि 8999 रूपे में यह तो कमाल कर दिया है यू टेलिवेंचर ने मतलब इतना अच्छा specifications इतना अच्छा processor इतना अच्छा RAM तो उसके बाद मैंने वीडियो देखा दिल सो एकदम तूट सा गया दिल मुझे पता ही है Micromax का यही काम है सिर्फ copy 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 कब copy करना बंद करेगा Micromax पता नहीं तो देखते हैं दोस्तों ऐसा copy करकर के कितना दिन चलाता है Micromax तो उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा मेरा अगर आप opinion जानना चाहते हैं कि यह phone खरीदना चाहिए या नहीं चाहिए मैं Snapdragon का 435 processor और वहां पर आपको 3GB का RAM मिलता है जबकि यू यूरेका Black में 4GB का RAM मिलता है तो आपको अगर Xiaomi Redmi 4 नहीं मिलता है तो आप जाके इस phone को खरीद सकते हैं लेकिन इस phone में battery efficient phone नहीं है आपको यहां पर battery backup अच्छा नहीं मिलेगा तो मेरा opinion बस यही तक था दोस्तों आया सामने rebranded phone देखते हैं दोस्तों कितना चलता है नहीं चलता है कितना बिकता है तो आपका क्या opinion है कि आप ऐसे rebranded phone को खरीदना चाहेंगे मुझे comment section में comment करके बताईए उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो like कर दीजिए और share कर दीजिए अ ऐसे interesting video में दोस्तों तब तक के लिए बाई